Purvi beauty and fashion में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि आप अपने बाल को, बालों को कैसे हेल्दी और सुंदर रख सकते हैं हमारे इस घरेलू उपाय से। तो आइए शुरू करते हैं। हेल्दी और शाइनी बालों की चाहत हर किसी को होती है, लेकिन इन दिनों वायु प्रदूषण, हवा में मौजूद नमी और केमिकल्स वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने की वजह से ना सिर्फ बाल कमज़ोर हो रहे हैं बल्कि उनकी चमक भी खोती जा रही है। बालों को दोबारा सुंदर बनाने के लिए लोग कई तरह के ब्यूटी ट्रीटमेंट का भी सहारा लेते हैं, लेकिन कई बार इन ट्रीटमेंट्स की वजह से बालों में खुजली और डैंड्रफ की समस्या बढ़ जाती है। महंगे Products, ब्यूटी ट्रीटमेंट के बावजूद जब लोगों को लोगों को बालों की कंडीशन ठीक नहीं होती है, तब वो घरेलू नुस्खे यानी हमारे उपाय जो हमारे चैनल पे दिए हुए हैं वो देख करके आजमाते हैं, फिर फ़ोन करके बोलते हैं कि हमें आपका उपाय अच्छा लगा और आपने जो उपाय दिया उससे हमारे बालों को फ़ायदा हुआ या beauty tips को लेकर के फ़ायदा हुआ। अगर आप भी बालों को मजबूत बनाने और उन्हें हेल्दी बनाने का कोई घरेलू नुस्खा ट्राई करना चाहते हैं तो आप हमारा ये नुस्खा ट्राई करें। ये नुस्खा है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा से बालों में कैसे नई जान आए, ये आपको हम अपने इस उपाय में बता रहे हैं। तो बालों में कैसे लगाएं बेकिंग सोडा? बालों को हेल्दी मजबूत बनाने के लिए आप बेकिंग सोडा को शैम्पू में मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप बेकिंग सोडा को सीधे भी बालों पे लगा सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। इसके लिए एक कप में आधा कप, एक कप में आधा कप पानी और एक चम्मच बेकिंग सोडा मिलाएं। बेकिंग सोडा को पानी में तब तक घोलें जब तक कि वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए। अब इस पानी को बालों की जड़ों और सिरे तक लगाएं और छोड़ दें। बालों में बेकिंग सोडा के मिक्स को 10 से 15 मिनट तक लगा रहने दें। इसके बाद बालों को माइल्ड शैम्पू से धोकर कंडीशनर लगाएं।
अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हो गए हैं तो पहले बालों में शैम्पू से धो लें और फिर बेकिंग सोडा का जो मिक्सर जो आपने बनाया है कप में वो लगाएं। बालों की प्रॉब्लम से राहत पाने के लिए आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल सप्ताह में एक बार कर सकते हैं। बेकिंग सोडा बालों में लगाने से क्या होता है? बेकिंग सोडा स्कल्प को रखता है क्लीन। आपका जो मेन जो सर का मेदू जिसको बोलते हैं, जहाँ सॉफ्ट होता है, उसको एकदम क्लीन रखता है। बालों में बेकिंग सोडा लगाने से स्कल्प को क्लीन रखने में मदद करता है। वायु प्रदूषण, धूल, मिट्टी के वजह से कमज़ोर हुए बालों को ठीक करने में भी बेकिंग सोडा मदद करता है। बेकिंग सोडा में सोडियम बाइकार्बोनेट पाया जाता है, जो स्कल्प को क्लीन करने में मदद करता है। डेंड्रफ को ख़त्म करता है बेकिंग सोडा। बालों में बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करने से सर्दियों में होने वाले डैंड्रफ को ख़त्म करने में मदद करता है। बेकिंग सोडा में मौजूद एंटीबैक्टीरियल एजेंट स्कैल्प का डैंड्रफ कम करके सूजन से राहत दिलाने में भी मदद करता है। बालों में बेकिंग सोडा का सोडा का इस्तेमाल करते वक्त सावधानियां आपको बरतनी है, वो अब मैं आपको बता रहा हूँ। बालों में बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। बेकिंग सोडा और पानी के मिश्रण को अपने हाथ या पैर के एक हिस्से पे लगाकर देखें। अगर आपको किसी तरह की खुजली, जलन या कोई स्किन संबंधी परेशानी होती है तो बालों में बेकिंग सोडा का इस्तेमाल ना करें। तो ध्यान रखें, अपने बालों को अगर खूबसूरत, चमकीले, मोटे और बनाने हैं तो बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो मैंने सावधानी आपको बताई है वो सावधानी का ख्याल रखना भी आपको ज़रूरी है। अगर उसका ख्याल रखेंगे और आपको सूट करता है तो बिल्कुल हमारा ये उपाय आप यूज़ करें। और आपको यूज़ करने के बाद आप हमें एक कमेंट करके बताएं आपको हमारा ये उपाय कैसा लगा, या आप किसी और भी समस्या से जूझ रहे हैं, कुछ और आपको उपाय चाहिए, हमसे पूछना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उस उपाय का उपाय भी करके आपको बताएंगे। धन्यवाद।